तो डियर स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में बात करेंगे B.A 1st year के, B.A 2nd semester के इंग्लिश के एमसीक्यू टाइप के most important question and answer के बारे में। जिन जिन भी यूनिवर्सिटी में परीक्षाएं एमसीक्यू बेस पे होने वाली हैं B.A 2nd semester की और उनका सब्जेक्ट इंग्लिश है, तो उनको वीडियो कंप्लीट जरूर देखनी चाहिए, क्योंकि आप सभी को मालूम है कि ज़्यादातर यूनिवर्सिटी में इस बार परीक्षा एमसीक्यू बेस पे हो रहे हैं, यानी कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आ रहे हैं, ठीक है, यानी कि बहुविकल्पीय जिनको बोलते हैं हिंदी में, ठीक है। तो उसी से जुड़े सारे क्वेश्चन होंगे। देखिए, आपका वर्ष जो है फर्स्ट ईयर है, प्रथम वर्ष है, सेमेस्टर आपका द्वितीय यानी कि सेकेंड सेमेस्टर, सब्जेक्ट आपका इंग्लिश है और प्रश्न पत्र का नाम है वो इंग्लिश पोएट्री है, ठीक है। क्या है? पोएट्री है, ध्यान रखेंगे, ये आपका प्रश्न पत्र का नाम, इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है, पोएट्री। तो चलिए आते हैं क्वेश्चन आंसर पे। तो आज की इस वीडियो का जो सबसे पहला प्रश्न है वो सोनेट से जुड़े हैं। ये देखिए, ये सोनेट से आपके सिलेबस का नाम है, एक आपका जो लेसन है, पाठ जिसको हिंदी में बोलते हैं, वो लेसन का नाम है, ठीक है। तो सोनेट से जुड़े कुछ क्वेश्चन आएंगे। इसी तरह अन्य बहुत सारे लेसन हैं जिनको आगे हम बताएंगे, उनसे जुड़े क्वेश्चन आएंगे। इसी तरह आपका जो सिलेबस है वो आपके लेसन में डिवाइड है और उन्हीं लेसनों से जुड़े क्वेश्चन पूछे जाएंगे, ठीक है। तो पहले सोनेट से जुड़े क्वेश्चन जानते हैं, सोनेट से जुड़े सोनेट, ठीक है। तो सोनेट से जुड़े क्वेश्चन पहला है कि the term sonnet is derived from the Italian word sonetto means, इसका मतलब क्या होता है ये आपको बताना है। तो ध्यान रखेंगे, सही जवाब इसका हो जाएगा a little sound a song, मतलब कि एक गाने का छोटा सा साउंड है, ठीक है, ध्यान रखेंगे, a little sound a song, किसी भी कोई एक सॉन्ग है, ठीक है, उसी का एक छोटा सा, ठीक है, साउंड है, आवाज़ है, ध्यान रखेंगे। ओके, क्या सोनेट। ओके, और अगले क्वेश्चन का उत्तर बताने से पहले या फिर अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ने से पहले मैं आपको बता दे रहा हूँ, हम इंग्लिश के स्पेशल टीचर नहीं हैं, लेकिन आप लोगों के बहुत सारे कमेंट आ रहे थे, बहुत सारे क्वेश्चन आ रहे थे और आप लोग डिमांड भी कर रहे थे कि सर मैसेज करिए व्हाट्सएप पे, तो आपने, आपने कहा कि sir B.A 2nd semester के इंग्लिश के एमसीक्यू टाइप के, ए, जो वीडियो हो बनाइए प्लीज़। तो उसी के रिक्वेस्ट के ऊपर हम वीडियो बना रहे हैं, क्योंकि हमारी भी इंग्लिश कोई कपिल शर्मा से कम नहीं, हम स्पेशलिस्ट नहीं हैं, मतलब कि स्पेशलिस्ट हम टीचर इंग्लिश के नहीं, लेकिन कुछ वर्ड प्रोनाउंस, ठीक है, प्रोनाउंसिएशन करने में, बोलने में बाय मिस्टेक, अ, अगर कुछ आपको अल-, मतलब कि कुछ वर्ड ऐसे होंगे जो हार्ड होंगे, प्रोनाउंसिएशन करने में गलत हो जाए, तो उसके लिए हम पहले ही आप लोगों से सॉरी चाहते हैं, ठीक है। ओके, ध्यान रखेंगे इस बात को। अगला प्रश्न है कि a sonnet is composition of, मतलब कि सोनेट जो है ये कंपोजिशन है किसका, तो ध्यान रखेंगे 14 लाइन पोएम का एक कंपोजिशन है, ध्यान रखेंगे, सही जवाब बी होगा। अगला है कि फिलहाल हम आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता सकते हैं, ये काम कर सकते हैं, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है कि द, आ, ध्यान सुनेंगे, the rhyming scheme of Italian sonnet A B B A A B B A C D C D C E D और some, uh, variant such as a C D C C D C Italian sonnet is also called. तो ध्यान रखेंगे इसको कहा जाता है, अ, पेट्रेचन सोनेट। क्या कहा जाता है, ठीक है, पेट्रार्चन सोनेट।
सही जवाब इसका हो जाएगा ए नंबर, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि A B A B C D C D E F E F nineteen is the rhyme scheme of किस चीज़ का ये स्कीम है, ध्यान रखेंगे। इसका सही जवाब हो जाएगा option number B English sonnet और शेक्सपियर सोनेट्स, ठीक है, Shakespeare Shakespeareans Shakespearean sonnet, English sonne sonnet या फिर इंग्लिश सोनेट भी कह सकते हैं या फिर आप लोग कह सकते हैं शेक्सपियरियन सोनेट। ओके, तो सही जवाब यही होगा बी नंबर। अगला है कि कि एस्ट्रोफेल एंड स्टेला, आ, आ, ध्यान से सुनेंगे, 1580 वाज रिटन बाई, यानी कि क्वेश्चन कह रहा है कि Astrophel and Stella 1580 was written by कौन से लेखक के द्वारा लिखा गया है, तो उनका नाम है सिडनी। सही जवाब इसका हो जाएगा ए नंबर। अगला है कि आ, अमरो, ठीक है, Amoretti fifteen ninety five was written by, तो ये लिखा गया है, ध्यान से सुनेंगे, स्पेंसर के द्वारा। सही जवाब ए होगा। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला क्वेश्चन है कि Spenserian stanza was of form, ठीक है, डिवाइज्ड, ठीक है, तो इसका सही जवाब होगा, ध्यान से सुनेंगे, Spen Spenserian stanza was a form devised by, इसका सही जवाब होगा सी नंबर, ठीक है, इसका जवाब हो जाएगा, सही जवाब इसका हो जाएगा सी नंबर, एडमंड स्पेंसर। अगला प्रश्न है कि the term octave and sest, ठीक है, सेस्टेट आर अप्लाइड टू, किस चीज़ के लिए अप्लाई किया गया है? जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, शेक्सपियरियन, ठीक है, शेक्सपियरियन सोनेट, ए नंबर सही जवाब। अगला है कि who introduced sonnets to England, तो ये है थॉमस वाट, सही जवाब इसका हो जाएगा बी नंबर, ठीक है। अब अगला जो लेसन है, मतलब कि अगला जो पाठ लेसन है जिसको आप लोग बोलते हैं एलेजी, तो द एलेजी से जुड़े क्वेश्चन आएँगे, तो इसके बारे में जानते हैं। तो एन एल ए, ठीक है, elegy, the elegy is a poem of, किस चीज़ का पोएम है, तो ये है सीरियस म्यूज, ठीक है, म्यूजिंग और of lament for a person और पर्सन्स, सही जवाब इसका हो जाएगा ए नंबर। अगला है कि elegy had its origin in, तो सही जवाब इसका हो जाएगा बी नंबर, एंशियंट, ठीक है, ग्रीस। ओके, ध्यान से सुन लीजिएगा, इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अगला क्वेश्चन है कि आ, आ पस्टो, a pastoral elegy has a shepherd, shepherd's lament. तो इसका सही जवाब हो जाएगा option number B for another's shepherd, ठीक है, बी नंबर। अगला प्रश्न है कि a personal elegy is a poem of, तो इस ये poem of, uh, serious musing on the fact of death, सही जवाब ए होगा। अगला है कि ए, अगला क्वेश्चन है कि ए, theme of an elegy is a blend of, तो ये इसका सही जवाब हो जाएगा। यहाँ पर और ऑप्शन नीचे गए, दो ही यहाँ पर हैं, अगले ऑप्शन यहाँ पर हैं, तो इसका सही जवाब होगा C number laments and lament, ठीक है, लेमेंट एंड मेलेंचोली, मेलेंकोली। और उसके बाद यहाँ पर अगला पॉइंट मतलब कि इसी में है कि the, uh, lament and, uh, melancholy reflection, सही जवाब सी होगा, ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है कि the stanza used in English, ठीक है, elegies, elegies from Spenser, Achitophel and Stella, uh, 1580 till, ठीक है, ग्रेस एलेजी, अ, सेवेंटी, ठीक है, 1750 वाज, तो ये है, इसका सही जवाब हो जाएगा option number R A number, uh, four line elegiac stanza, ठीक है, अ, ए नंबर सही जवाब होगा। अगला क्वेश्चन है कि the stanza used in W H Auden elegy in memory of W B Yeats 1939 is, तो 1939 is, uh, are irregular stanza, ठीक है, इरेगुलर स्टेंजास, सी नंबर सही जवाब होगा। अगला है कि leaving aside Auden's elegy the, ठीक है, और ठीक है, elegy the metre used in all the English elegies was, elegies was, तो इसका जो सही जवाब हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है, आयम्बिक मीटर, ठीक है, I am, iambic metre. अगला है कि the stanza used in Milton, uh, Milton's, uh, Lycidas sixteen thirty, ठीक है, सिक्सटीन, अ, थर्टी सेवन वाज, तो इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा option number C four line elegiac stanza, C number. अगला है कि Milton, Milton's Lycidas was published, कौन से सन में पब्लिश हुई थी? ये हुई थी 1637 में, 1637 में। अगला क्वेश्चन है कि थीसिस, अ, एट, ठीक है, अ, 1867 वाज रिटन बाई, किसके द्वारा लिखा गया है? तो ये लिखा गया अर्नोल्ड के द्वारा, सही जवाब ए होगा। अगला है कि, अ, Thyrsis was written in the memory of, in the memory of Hugh, सही जवाब यही होगा, ठीक है, ह्यू क्लफ, ठीक है, ए नंबर सही जवाब होगा। अगला कि थ्रेसिस वाज पब्लिश्ड इन कौन से सन में प्रकाशित हुई थी? तो ये हुई थी ए, ठीक है, 1867 में। सही जवाब इसका हो जाएगा सी नंबर। अगला है कि द फर्स्ट ग्रेट पोस्ट, ठीक है, pastoral elegy was written by Edmund Spenser. It was written in 1585 to mourn over the death of, किसके डेथ पे? ये सर फिलिप्स सिडनी। सही जवाब ये होगा, ध्यान रखेंगे। ओके, अगला प्रश्न है कि क्वेश्चन है अगला कि पीबी सेली, ठीक है, सेलिस अडोन, ठीक है, Adonais 1821 was written in the memory of, memory of John Keats. सही जवाब सी होगा। अगला है कि थिन, ठीक है, ten Tennyson in memoriam 1850 was written in the memory of, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मेमोरी ऑफ हलम, ठीक है, सही जवाब इसका हो जाएगा ए नंबर, ठीक है। इसी तरह इस वीडियो में और भी बहुत सारे प्रश्न हैं। देखिए ज़्यादा हमारी इंग्लिश सही नहीं है, इसलिए हम इतने क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूँ कि इनको आपको तैयार कर लेना है। ये पूरी पूरी पीडीएफ मैंने वो सारे क्वेश्चन देखा है जो पिछले वर्ष पूछे गए हैं और इस बार आने की संभावना है, उस हिसाब से मैंने फिल्टर कर लिए, ठीक है, ताकि आपकी तैयारी हो सके। आप अपने अनुसार ये पूरे पूरे जो क्वेश्चन दिए जाएंगे पीडीएफ सहित विथ आंसर हम आपको डाल देंगे, तो आप लोग तैयारी कर लीजिएगा। यहाँ पर सिर्फ क्वेश्चन क्वेश्चन है, लेकिन हमने एक पीडीएफ तैयार की, उसमें आंसर भी है, उसके सामने करीब करीब 100 क्वेश्चन है, तो आप लोग इसमें से तैयारी कर लीजिएगा तो आपको हेल्प मिल जाएगी आपके एग्जाम में, क्योंकि हमारी इंग्लिश इतनी प्रॉन, ठीक है, इतनी स्ट्रॉन्ग है नहीं और वर्ड भी थोड़ा हार्ड है, इसलिए प्रोनाउंसिएशन करने में प्रॉब्लम हो रही है। देखिए हम ये नहीं चाहते कि आप लोगों को गलत मैसेज आए, फिर भी हम थोड़ी इन्फॉर्मेशन देकर यहीं पर वीडियो एंड करेंगे। बाकी आप लोगों की डिमांड के हिसाब से मैंने बना दी ताकि आप लोगों को थोड़ी बहुत तो हेल्प मिल ही जाए, ठीक है। बाकी सभी क्वेश्चनों का आंसर करके आइएगा, किसी भी प्रकार की किसी भी यूनिवर्सिटी में माइनस मार्किंग नहीं है, तो बिंदास क्वेश्चन का आंसर दीजिए, किसी भी टेंशन मत लीजिए। अगर अच्छे नंबर मतलब कि अच्छे से आप तैयारी करके जाएंगे परीक्षा देने तो आपको अच्छे नंबर मिलेंगे, अगर नहीं करके जाएंगे तो सिंपल सी बात है कि आपको फेल का सामना करना पड़ेगा। तो कोई टेंशन लेने की बात बात नहीं, अगली बार देखा जाएगा, लेकिन टेंशन लेकर पेपर मत देने जाइएगा, ठीक है। टेंशन से जो क्वेश्चन आपको रिपेयर रहे मतलब कि याद रहेगा, ठीक है, वो भी आप भूल जाते हैं। और ये पूरी पूरी पीडीएफ आंसर सहित आपको कहाँ मिलेगी उसकी भी जानकारी दे दे रहा हूँ। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Telegram व्हाट्सअप का लिंक मिल जाएगा, तो WhatsApp Group पे जब आप ज्वाइन होंगे आप, तो WhatsApp Group ज्वाइन होने के बाद आप हमें मैसेज कर दीजिएगा कि सर हमें BA 2nd semester English की महासंग्राम पीडीएफ चाहिए, तो हम आपको सेंड कर देंगे, ठीक है। तो ये आप लोग लिख के देंगे तभी सेंड कर पाएंगे, ठीक है। बाकी मिलते हैं एक और नए वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।